24 अक्तूबर 1914 को चेन्ने के एक परंपरावादी तमिल परिवार में लक्ष्मी सहगल का जन्म हुआ था बच्पन में ही पिता गुजर गए लेकिन हालात का सामना करते हुए उन्होंने 1938 में मदरास मेडिकल कॉलेज से MBPS किया कुछ साल भारत में काम करने के बाद 1940 में वो सिंगापूर चली गई कैप्टन लक्ष्मी बच्पन से ही राष्टरवादी आंदोलन से प्रभावित थी जब गांधी जी ने विदेशी सामानों के बहिशकार का आंदोलन छेडा तो उन्होंने उसमें सक्रियता की साथ हिस्सा लिया उनका ये देश प्रेम सिंगापूर जाने के बाद भी खत्म नहीं हुआ सिंगापूर में उन्होंने नकेवल भारत से आये आप्रवासी मजदूरों के लिए मुफ्ट में अस्पताल खोला बल्कि भारत स्वतंतरता संग की सक्रिय सादस्य भी बनी साल 1942 में दूसरे विश्व युद्ध के दौरान जब अंग्रेजों ने सिंगापूर को सौप दिया तब लक्षमी सहगल ने घायल युद्ध बन्दियों के लिए काफी काम किया दो जुलाई 1943 को सिंगापूर में नेता जी सुभाष चंडर बोस की एतिहासिक यात्रा हुई नेता जी के विचारों से लक्षमी बेहत प्रभावित हुई और उन्होंने नेता जी से उनके अभियान में शामिर होने की अपनी इच्छा जाहिर की पहले तो नेता जी कुछ हिचकी चाहे पर लक्षमी के बुलंद इरादों को देखकर उन्हें हामी भरनी ही पड़ी फिर क्या था आजाद हिंद फौज की पहली महिला रेजिमेंट का विचार जन्म ले चुका था नाम दिया गया रानी जहांसी रेजिमेंट 22 अक्तूबर 1943 को डौक्टर लक्षमी ने रानी जहांसी रेजिमेंट में बतौर कैप्टन का पद संभाला यही नहीं अपने साहस और अध्भुत कारे की बदौलत बाद में उन्हें करनल का पद भी मिला और उन्हें एश्या की प्रथम महिला करनल बने का गौरव हासिल हुआ लेकिन जुबान पर चढ़ जाने के कारण लोगों ने उन्हें क्याप्टन लक्षमी के रूप में ही हमेशा याद रखा यही नहीं वो 1943 में सुभाष चंद्र बोस की आरजी हुकूमते आजाद हिंद सरकार में महिला विभाग की कैबनेट मंत्री भी बनी दूसरे विश्व युद्ध में जापान की हार के बाद ब्रिटिश सेनाव ने आजाद हिंद फोर्च के स्वतंतुता सैनिकों की भी धर पकड़ की सिंगापूर में पकड़े गए आजाद हिंद सैनिकों में कर्नल डॉक्टर लक्षमी भी थी कैप्टर लक्षमी सेहगल ने लाहौर में मार्च 1947 में कर्नल प्रेम कुमार सेहगल से शादी कर ली और फिर कांट पुरा कर बस गई पर उनका संगर्श यहीं खत्म नहीं हुआ और वो गरीब लोगों की सेवा में लग गई आगे चलकर कैप्टर लक्षमी सेहगल सक्रियर राजनीती में आ गई 1971 में वो माक्सवादी कम्यूनिस पार्टी से राजसभा की सदस्य बनी विटंबना देखिये कि जिन वामपंथी पार्टीयों ने दूसरे विश्व युद्मे जापान का साथ देने के लिए सुभाज चंडर बोस की आलोजना की उसी से आखिरकार कैप्टन लक्षमी सेहगल का जुडाव हुआ लक्षमी सेहगल अखिल भारतिय जनवादी महिला समिती की संस्थापक सरस्यों में रही 1998 में उन्हें पद्म विभूशर से सम्मानित किया गया साल 2002 में 88 साल की उम्र में उन्होंने वामपंथी दलों की ओर से डॉक्टर एपी जे अब्दुलकलाम के खिलाफ राश्टरपती पत का चुनाव भी लड़ा था क्याप्टन लक्षमी सेहगल की बेती सुभाशनी अली है और वो कानपुर से सीपीम की सांसर भी रही है क्या है